हेलो जय हिंद छात्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों यहाँ पर आईटीआई छात्र लगातार कमेंट्स में पूछ रहे हैं कि उनका इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रैक्टिकल का एग्जाम कब से कब तक होगा और उनका फीस पेमेंट कब तक होगा, कैसे फीस पेमेंट करना है। तो फाइनली यहाँ पर डीजीटी के द्वारा नोटिस जारी हो चुका है, उसी के माध्यम से मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो जितने भी छात्र आईटीआई का एग्जाम देने वाले हैं, साथ में बैक परीक्षा के एग्जाम देने वाले हैं, जितने भी छात्र semester annual first year second year जिनका सेमेस्टर है first second third fourth semester है, जिनका भी बैक लगा हुआ है, तो फाइनली सभी को वीडियो कंप्लीट देखना तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। तो उससे पहले आप लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको नीचे एक सब्सक्राइब का बटन दिख जाएगा, उसको दबा के बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना है और आईटीआई जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी, क्योंकि आईटीआई का कोई भी अपडेट्स नोटिस आता है तो आपको सबसे पहले हमारे चैनल द्वारा सौ परसेंट सही जानकारी के साथ आपको बताए जाते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पर आप लोगों को भी मालूम है कि जितने भी छात्र सीबीटी का जिनका बैक लगा था सेमेस्टर और एनुअल में, तो फाइनली आप लोगों का फीस पेमेंट वह हो चुका है। और कैसे किए थे आप लोग यह भी मैं आप लोगों को बताया था। आपको ऑनलाइन पेमेंट करना था और ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू आप लोग कर सकते थे और आप लोग अपने आईटीआई संस्थान पर जाकर भी जमा कर सकते थे। तो आईटीआई संस्थान पर आपका फीस पेमेंट कर देंगे और आप लोगों का हॉल टिकट जो है जारी कर दिए जाएंगे। तो आप लोगों का जो सीबीटी एग्जाम है वो पहले 25 दिसंबर से आप लोगों के एग्जाम स्टार्ट होने वाले थे, लेकिन वह पोस्टपोन कर दिए गए। जितने भी छात्रों के सीबीटी एग्जाम्स होना है यानी थ्योरी के एग्जाम्स देने वाले हैं, तो आप लोगों का एग्जाम जो था पोस्टपोन करके 10 दिसंबर कर दिया गया है। तो आप लोग घबराइए मत, कहीं भी हो अपने आईटीआई संस्थान से कांटेक्ट करिए। आप लोगों का एग्जाम जो है थ्योरी का सीबीटी एग्जाम जो देना है आप लोगों को बैक परीक्षा का, तो आप लोगों का 10 दिसंबर से होगा। तो बात करते हैं यहाँ पर आईटीआई छात्रों का जिनका इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रैक्टिकल में बैक लगा हुआ है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जितने भी छात्रों का दो साल का कोर्स है या एक साल का कोर्स है या फिर छः महीने का कोर्स है और आपका सेमेस्टर सिस्टम है, तब भी आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रैक्टिकल का एग्जाम का डेट यहाँ पर आ चुका है। तो आप लोगों का जो फीस पेमेंट है वह आप लोग कई स्टेट में जो है अलग अलग नियम आप लोगों के आए हुए हैं। जैसा कि यूपी में आया हुआ है कि आप लोग अपने आईटीआई संस्थान से कांटेक्ट करिए और इसके बाद वहाँ पे फीस पेमेंट करिए। इसके बाद आप लोग अपने आप लोगों के जो आईटीआई संस्थान के डायरेक्टर वगैरह होंगे, टीचर वगैरह, प्रिंसिपल वगैरह होंगे, वो आप लोगों के आईटीआई के आईडी से आप लोगों का फीस पेमेंट कर देंगे। आपको ऑनलाइन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कई कई स्टेट में, जैसे महाराष्ट्र हो गया, एमपी हो गया, ठीक है, इन सब स्टेट में आप लोगों के ऑनलाइन थ्रू भी यहाँ पर फीस पेमेंट हो रहे हैं। तो जितने भी छात्र यहाँ पर अलग स्टेट से हैं, तो आप लोग कोई भी स्टेट से हैं, पहले आप लोग अपने आईटीआई संस्थान से कांटेक्ट करिए, ठीक है, कहीं भी हो। तो आप लोगों का जो फीस पेमेंट हो रहा है वह अभी तक हो रहा है, सीबीटी एग्जाम का कंप्लीट हो चुका है, अब उसका एग्जाम होगा। इसके बाद ही आप लोगों के इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रैक्टिकल के बैक परीक्षा के स्टूडेंट का एग्जाम होगा, ठीक है। लेकिन अब आप लोगों का जो फीस पेमेंट है वह दिसंबर में आप लोगों का हो रहा है इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रैक्टिकल का। तो आप लोग अपने ITI संस्थान से कांटेक्ट करिए, वहाँ पर जाइए, वहाँ पर फीस पेमेंट करिए। लेकिन यहाँ पर बहुत से स्टेट में आप लोगों का ऑनलाइन थ्रू कर रहे हैं, तो आप लोग ऑनलाइन कैसे करेंगे यह मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको N C B T M I S के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसके बाद आपके सामने कई ऑप्शन होंगे, home, ITI, training verification, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके बाद आपके सामने ट्रेनिंग का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें आपको यहाँ पर चौथे नंबर पर ट्रेनिंग प्रोफाइल मिल जाएगा। इस पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको ट्रेनी प्रोफाइल को फिलअप करना है, ठीक है। इसमें आपको मिल जाते हैं registration number, father's name, date of birth, image text, remember me, submit, ठीक है। तो आपके सामने ये ऑप्शन दिख रहे हैं। तो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है यह आपके ITI संस्थान से मिलेगा। अगर आप लोग बैक परीक्षा दिए हैं तो आपके पास हॉल टिकट होगा और आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर भी होगा, ठीक है। तो आप लोगों के पास जो रजिस्ट्रेशन नंबर है आप लोग इसमें फिल कर दीजिएगा। इसके बाद फादर्स नेम आपके हॉल टिकट पर रहेगा, आपके आधार कार्ड पर भी दिया है, तो वही आपको सेम इसमें फिलअप करना है। इसके बाद आप लोग जो नेम फिलअप करेंगे वो कैपिटल लेटर में फिलअप करेंगे, स्मॉल लेटर में नहीं, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ जो है इसमें आपको कैलेंडर एक दिया रहेगा, उसमें से आपको चूज कर लेना है, आपको ऐसे ही नहीं लिख टाइप करना है, ठीक है। तो इमेज टेक्स्ट यहाँ पर आपको शो कर रहा है, इसी को आपको इसमें लिख देना है, टाइप कर देना है। इसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका प्रोफाइल रहेगा, सारा डिटेल्स आपको उसमें दिया रहेगा। इसके बाद आप लोग नीचे आएंगे तो वहाँ पे फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर आपका first, second, third, fourth semester दिया रहेगा। इसके बाद नीचे आपका दिया रहेगा engineering drawing practical back paper का एग्जाम फीस पेमेंट करने के लिए। तो जो प्रोफाइल में आप लोगों का नहीं दिखाई दे रहा है तो आप लोग ऑनलाइन थ्रू से आप लोग नहीं कर सकते पेमेंट। आप लोग अपने ITI संस्थान पर जाइए और वहां से पेमेंट करिए। जिसके में शो हो रहा है वह ऑनलाइन पेमेंट मोड से आप लोग कर सकते हैं फीस पेमेंट। आगे कोई भी अपडेट्स आती है मैं आप लोगों को बताऊँगा। आप लोग आज ही हमारे चैनल से जुड़ जाए, सब्सक्राइब कर लीजिए अभी, ठीक है। अन्यथा आप लोग कोई भी नोटिस से चूक जाएंगे और आपको नोटिस मालूम नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप लोगों का एग्जाम्स अगर छूट जाएगा तो आपका भविष्य खराब हो जाएगा।